हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ मतन कीमा कड़ाई की रेसेपी शेयर करने जा रही हूँ कीमा तो आपने कई तरीके से बनाए होंगे एक बार आप ये मतन कीमा कड़ाई बना कर देखिए बहुत ही कम मसाले डलते हैं और साथ ही इसका टेस्ट बहुत ही ऑसम होता है और सबसे अच्छी बात यह है फ्रेंट्स कि इस कीमा कड़ाई को बनाना बहुत आसान है बहुत ही जटपट जल्दी बन कर तयार हो जाता है साथ में बहुत ही कम इंग्रीडियन्ट इसमें डलते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं कीमा कड़ाई बनाने के लिए कड़ाई मसाला तैयार करना है जो कि रोस्टेड मसाला होता है तो एक पैन या कड़ाई में 1 टबले स्पून साबुद जीरा ले लेना है 1 टबले स्पून साबुद धनिया 1 टबले स्पून काली मिर्च लेनी है साबुद और 2 सूखी लाल मिर्च लेनी है और अब इसी कढ़ाई में मैंने दो बड़े चमच सरसो तेल को गरम कर लिया है सरसो तेल में बनाएंगे तो इस कीमे का टेस्ट और अच्छा हैगा इसमें डाल लेना है दो छोटी एलाइची, तीन से चार लॉंग और एक दालचीनी का टुकरा उसके बाद दो मेडियम साइज की प्यास को इस तरह से चॉप करके इसमें डालना है और अब इस प्यास को बस लाइट पिंग होने तक ही फ्राइ करना है जैसे ही लाइट पिंग इसका कलर आ जाएगा इसमें हमें कीमा डाल लेना है मैंने मटन का कीमा लिया है 300 ग्राम और इस कीमे को घर में ही मैंने चौपर में चौप कर लिया है और अब इसे हमें गैस किफले मीडियम टू हाई करके तो उसे 3 मिनट तक अच्छे से भूनना है और फ्रेंड आप देखेंगे कि धीरे धीरे कीमे से पानी रिलीज होने जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा इसमें से पानी रिलीज होगा तब इसमें हमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद भी इस कीमे को एक से दो मिनट तक मेडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से भूनना है ताकि इसका जो प कीमे में आप देखेंगे कि पानी खुस्क होने लगेगा इस टाइम पर अब इसमें हमें नमक आड़ करना है तो नमक आप अपने टेस्ट एकोर्डिंग डालिए साथ में वन फोर्थ टेवले स्पून हल्दी पाउडर डालना है यह आप चाहें तो इसमें डाले वरना आप इ आप us बांचे से ठीड़ा को जाए लगे फान डालने के अब इसमें हमें टमाटर डालना है तो टमाटर को आप चौप आप करके sexually में शाओ करना है तो देखेंगे को आपको बहुत ही असाद करके प्राइब से निकालcompla लेना है और फिर इसे इस हमेंते झमड़ीम आपकु मिक्स कर लेना है टमाटर बहुत ही आसानी से बहुत आराम से इस कीमे में मिक्स हो जाएगा कोई जंजट नहीं है आप चाहें तो टमाटर को चौप करके भी डाल सकते हैं कीमे को टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और अब इसमें हमें ये कढ़ाई मसाला डा नहीं बनाया है यह मैंने वन एन हाफ टेबले स्पुन इसमें डाला है आप देख लें आपको कितना टेस्ट इसका बढ़ाना है तो बस यह डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट तक और कुक करेंगे जैसे ही आप कढ़ाई मसाला इस कीमे में डालेंगे इसमें से बहुत ही ब तो बस देख लीजे इसको बनाना कितना आसान है कोई जंजट नहीं कोई टेंशन नहीं अब इसमें हम बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और फिर इसे गर्मा गर्म सर्फ कर लेना है तो चलिए फ्रेंस यह कढ़ाई कीमा बनकर तयार हो चुका है एक बार आप इसे जरूर बनाईए और देखे यह कितना टेस्टी लगता है खाने में बहुत कम मसाले डलते हैं मगर इसका टेस्ट बिलकुल आसम होता है और यह देखे फ्रेंस जट पट यह कढ़ाई कीमा बनकर तयार हो गया है कोई जंजट नहीं इसको बनाने में इस कीमा कढ़ाई को आप रोटी, पराथा, नान, तंदूरी रोटी या चावल के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको मेरी ये कीमा कड़ाई की रेसिपी एक बार आप इसे जरूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करकर जरूर बताईए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंट्स, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर सब्सक्राइब करा हुआ है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मिलते हम आप से एक नई रेसिपी के साथ